आए हम देखें जो मुख्तलिफ़ डायरेक्टर्स हैं उनके रोल्स क्या हैं। ऑब्वियसली हम बहुत डिटेल में नहीं जा सकेंगे, मैं आपको ब्रीफ कर दूंगा कि किन डायरेक्टर्स के ज़िम्मा क्या रोल है। मसलन role of chairman, provide leadership to the board, यानी वो टॉप मैन है, वो लीडरशिप प्रोवाइड करेगा, लीड करेगा board. Leading role is determining the composition of board, किसको वो बोर्ड का मेंबर बनाएगा, किस किस डायरेक्टर को लेगा, ये भी उसका काम। लेकिन ऐसा नहीं कि वो अपनी मर्ज़ी से सारे सेलेक्ट करेगा, नहीं, उसने आगे नॉमिनेशन कमेटी बनाई हुई है। वो कमेटी जो है नाम प्रपोज करेगी कि ये ये डायरेक्टर साहब के नाम है, इनमें से आप जो रखना चाहते हैं। तो ये भी डायरेक्ट चेयरमैन का काम है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का चेयरमैन का काम। Set board agenda and plan board meeting, और वो एक एजेंडा, यानी कोई मीटिंग करनी है तो उसका एजेंडा भी वो फिक्स करेगा। आप कहेंगे कि वो शायद ये भाई उसके पास स्टाफ होता है, ऐसी बात नहीं है, चेयरमैन का ऑफिस होता है पूरा, तो वहाँ से वो एजेंडा उनको डिक्टेट करा कर डिस्ट्रीब्यूट करवाता है और फिर मीटिंग अरेंज करता है। अब ये जो मीटिंग्स हैं इनकी मिनट्स बनना ज़रूरी होते हैं, याद रखें। तो उन मिनट्स में जो कुछ डिस्कस हुआ होता है वो सारी की कंसेंस से आगे आता है। Then chair all board meeting, बगैर चेयरमैन के मीटिंग पॉसिबल ही नहीं है, उसको आना ही होता, वही चेयर करता है, सबकी सुनता है, ये मैं बता दूँ आपको, हर एक की वो सुनेगा और अकॉर्डिंगली फिर वो अपना डिसीजन देगा, अपनी देगा opinion. Hold meetings with non-executive directors without the presence of executive director. Non-executive director वो होते हैं जो बिजनेस में खुद से काम कुछ नहीं कर रहे होते, बल्कि वो ओवरसी कर रहे होते हैं, बाहर से बैठे होते हैं, उनकी वो मीटिंग्स के लिए सिर्फ। तो ये मीटिंग करेगा उनसे, नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर से, in the absence of executive director. वो उनसे पूछेगा कि भाई बताएं हमारे जो नीचे काम करने वाले लोग हैं, एग्जीक्यूटिव में हैं, वो कैसे परफॉर्म कर रहे हैं, इंडिपेंडेंट ओपिनियन उनसे लेगा। अब ये है चेयरमैन का काम कि वो जो काम करने वाले उनसे नहीं पूछना, वो तो लेटर ऑन ज़ाहिर है उनकी रिपोर्टिंग एनुअल होगी, लेकिन नॉन एग्जीक्यूटिव जो है वो भी आपको आकर फीडबैक देंगे। Chair the annual general meeting and other shareholders meeting. Normally बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है कि शेयर होल्डर्स की मीटिंग एनुअली होती है। अब यहाँ मैं आपको एक बात बता दूं कि शेयर होल्डर्स जो है ना कुछ डिफ़िकल्ट भी होते हैं।
Difficult in the sense कि वो मीटिंग में आके बड़ा शोर शोर मचाते। पहले ही होता था कि मीटिंग्स कॉल करते थे, लोग नहीं जाते थे। आजकल ये ट्रेंड है कि लोग जाते हैं। पहले ही होता था कि जो जाते थे उनको गिफ्ट भी दिया जाता, लेकिन अब जो है स्ट्रिक्टली बैन कर दिया है कि आप कोई गिफ्ट्स नहीं देंगे। और मैं उन कंपनियों को जानता हूँ जहाँ पर ये सारी मीटिंग्स होती हैं। I tell you honestly, अगर मैं आपको बताऊँ कि how the meetings are conducted, बस चुप ही कर जाएँ। डायरेक्टर्स जो करवाना चाहते हैं ना वो बोर्ड में पेश, मीटिंग में पेश करते हैं, और उन्होंने बंदे फिक्स किए होते हैं इधर उधर, और वो उसको शोर मचा मुचू के अपने अप्रूव करवा लें। अब देखें, एक मीटिंग में मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि डिविडेंड डिक्लेयर किया फिफ्टी पैसा पर शेयर। अब आप मुझे बताएं, पचास पैसे में से आपने टैक्स भी देना है, ज़कात भी देनी है, तो आपको मिलेगा क्या? You got my point? तो हुआ ये कि शेयर होल्डर ने शोर मचा दिया जी कि हमें नहीं चाहिए, लेकिन चूंकि डायरेक्टर के पास मेजोरिटी शेयर होल्डर्स थे तो उन्होंने उसको अप्रूव करवा लिया ऐसे ही शोर शोर मचाकर। तो this is not fair actually. ये भी मीटिंग्स का प्रॉब्लम्स है। तो चेयरमैन जो है वो तमाम शेयर होल्डर्स की मीटिंग रेगुलरली बुला ले, रेगुलरली में क्वार्टरली बुला ले, कोई हर्ज तो है नहीं, लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ इंतज़ार कर रहे थे एनुअल जनरल मीटिंग, और चूँकि शेयर होल्डर बड़ी बड़ी दूर जगहों पर रह रहे होते हैं, वो बेचारे आते ही नहीं, तो इसका कोई फ़ायदा ऐसा मुझे नज़र नहीं आता। लेकिन लाजमी है कि आपने एनुअल मीटिंग करनी है, तो उस पीरियड में आपको करना ही पड़ती है। उसके जब तक वहाँ अप्रूव नहीं होंगे अकाउंट्स, पब्लिश नहीं हो सकते। Then role of CEO, executive strategy establish by the board. वो जो स्ट्रेटजी है, लॉन्ग टर्म प्लान जो है, वो जो है इसको दे दिए जाते हैं बोर्ड की तरफ से, और वो अज्यूम करता है अकाउंटेबिलिटी टू द बोर्ड कि जी मेरे ज़िम्मा है कि मैं ये जो आपने मुझे स्ट्रेटजिक प्लान दिए हैं इसको एग्जीक्यूट करवाऊँ। उसको करवाने के लिए उसके पास जो स्टाफ मेंबर्स है उसका काम है उनसे काम लेना। Manager finance and physical resources, manage finance and physical resource, यानी फाइनेंस के भी और फिज़िकल रिसोर्सेज की तो जिम्मेदारी जो है वो सारी की सारी इस सीईओ के ज़िम्मा है। मेन चीज़ है, देखिए मशीन्स हैं, इक्विपमेंट्स हैं, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट बहुत बड़ी चीज़ है, उधर फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं, इस सब को मैनेज करना सीईओ का काम है। ऑब्वियसली एज I said वो इंडिविजुअल तो खुद नहीं करता, लेकिन उसके हाथ स्टाफ होता है नीचे। Put adequate control in place, अभी हमने जो डिस्कस किया कि कंट्रोल भी एग्जी लगाने उसके ज़िम्मा है। ऑब्वियसली अब हो रहा है ये कि ये चीज़ें पहले से ही तय हैं और ऑलरेडी ये इन राइटिंग में अवेलेबल हैं, मिल जाती हैं कि आपने, अब तो सॉफ्टवेयर है, सीधी सी बात है, बहुत ही आसान काम है कि आप किसी भी कंट्रोल के लिए कोई भी सॉफ्टवेयर है आप मंगवा लें, बनवा लें। नॉर्मली बनवाते नहीं हैं लोग, बने बनाए भी मिल जाते हैं।
मॉनिटरिंग ऑफ रिजल्ट्स, कि रिजल्ट्स को मॉनिटर करना कि हम सही डायरेक्शन में जा रहे हैं कि नहीं, जो टारगेट सेट किए हैं वो अचीव हो भी रहे हैं कि नहीं हो रहे, इसका काम सीईओ का है, वो देखेगा। Then interface between board and employee, ये है जो बोर्ड के पास एम्प्लॉयज़ की रिपोर्टिंग करेगा, एम्प्लॉयज़ की बातें जाकर उनको बताएगा। दरमियान में लायजन किसका है? सीईओ का, बोर्ड का और एम्प्लॉयज़। मैं समझता हूँ कि आज के दौर में अगर एम्प्लॉयज़ खुश है ना, वो डेडिकेटेड है, वो ऑनेस्ट है, तो मैं समझता हूँ कंपनी सक्सीड कर जाएगी। लेकिन अगर आपका एम्प्लॉयज़ खुश नहीं है ना, then it is very very hard कि जी आप उसको फोर्स करके किसी काम से करवा लेंगे, नहीं, पॉसिबल नहीं। तो we must keep in mind कि सीईओ जो है, he must keep in mind all the time that he should take care the employees. ये बहुत ज़रूरी है। Assist in selection and evaluation of board member, ये सीईओ जो है ये भी हेल्प करता है चेयरमैन को सिलेक्शन ऑफ बोर्ड मेंबर, क्योंकि मेंबर्स बोर्ड में मेंबर्स वो होने चाहिए जो वाकई एक्सपीरियंस्ड लोग हों, वो काम को समझते हों। लेकिन वहाँ उनके पास इतना टाइम नहीं होगा वो बैठ के कंपनी को चलाएंगे, कंपनी को चलाना इसने सीईओ ने है, लेकिन वो चाहता है कि लोग ऐसे आएँ आगे जो उसको हेल्प आउट करें और वो देखे कि कंपनी जो है ना सही परफॉर्म कर रही कि नहीं। Represent the company to all stakeholder, सबके तमाम स्टेक होल्डर्स को ये रिप्रेजेंट, इसकी जिम्मेदारी है। सबको मुंह दे, जिसको हम कहते हैं ना, सबकी बात सुने और सबके गिले शिकवे सुने और फिर अकॉर्डिंगली उनको रिजॉल्व भी। आगे जाके एक और जो है इसमें देखें कि अगर कोई रिजॉल्व नहीं होता तो फिर उसका रिजल्ट क्या होगा, वो इंशाल्लाह नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। Thank you very much.